हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi andtipsandvlogs में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही सिंपल तरीके से चौलाई की भाजी। ये चौलाई की भाजी बहुत ही स्वादिष्ट होगा और हेल्दी भी होता है फ्रेंड। इस तरह से बनाने से सब कोई को बहुत पसंद आएगा। आप देख सकते हैं आधा किलो चौलाई को काटने से आधा घंटा पहले धोकर रखे थे, बारीक बारीक काट लिए हैं। दस पंद्रह कली लहसुन का, तीन चार लाल मिर्ची, एक बारीक कटा हुआ प्याज। इधर सरसों तेल गरम हो गया है, कढ़ाई में दो चम्मच प्याज लहसुन को डाल दिए हैं। चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे। मिर्ची भी डाल देते हैं। प्याज हल्का भुन गया है, मिर्ची को बाद में डालना है ताकि मिर्ची जले ना। प्याज अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम साग को डाल देंगे। अच्छी तरह से मिला लेंगे साग को। थोड़ा साग कम हो जाएगा, सॉफ्ट होने के बाद नमक ऐड करेंगे। ये साग बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है, पाँच मिनट के अंदर में। इसमें डंठल बहुत कम था, बहुत अच्छे साग थे चौलाई के, ताज़ा फ्रेश साग। अब हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, अच्छी तरह से मिला देंगे। आप देख सकते हैं साग सॉफ्ट होने लगा है कितना जल्दी। ढककर पाँच मिनट तक पकाएँगे। ढक्कन हटाकर बीच-बीच में चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं साग सॉफ्ट होने लगा है। साग में जितना एक्स्ट्रा पानी है उसको सुखाने तक पकाएँगे। आप देख सकते हैं साग का एक्स्ट्रा पानी सूख गया है। साग बहुत अच्छे से पक गया है। गैस को बंद कर देते हैं। साग हमारा सर्व करने के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे साग बने हैं, एकदम ग्रीन ग्रीन चौलाई की भाजी बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा फ्रेंड। इस तरह से अगर आप बनाइएगा चौलाई की भाजी तो।
ये साग बहुत हेल्दी होता है, हर कोई को खाना चाहिए। आप देख सकते हैं कितने अच्छे देखने में भी लग रहे हैं। जितने अच्छे देखने में है फ्रेंड, ये साग उतना खाने में भी टेस्टी होता है। तो आप इस तरह से चौलाई की भाजी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स. अगर आप हमारे चैनल में नए आए हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।